यह सब का करेंट अफेयर्स बुलेटिन में स्वागत है आज हम 20 को स्टड़ी करेंगे और आप जिग्यासा बनाए रखें नॉलेज को गेंड करने के लिए फास्ट कोशन हम देखते हैं हूस बीन अपॉंटिड ऐस इंदियास पर्मानेंटीप टूद अटी नेशन्ज६ से लिए भारत की ओर और से पर्मानिट रेप्रेजनेटिटिव किसको चुना गया आप किया तो इसका अंसर है इंद्रमनीन तो इंद्रमनी पांडे वो व्वेक्ति रहेंगे जो भारत की ओर से युनाइटिड नेशन्स में स्थाही रूप से रहेंगे और अगर हम यूनो की बात करें तो इसके स्थापना 24 अक्टूबर नैंटीन फॉर्टिफाइव को ही इसलिए यूनोड जो मनाया जाता है 24 अक्टूबर को मनाया जाता है और हैड ऑफिस जो है इसका वो न्यू यॉर्क में है हाली में एक बड़ी न्यूज रही भारत की उपलब्धी भी उसमें रही कि 2021-22 के लिए मिन्स टू इयर्स के लिए United Nations में जो Security Council है जो सुरक्षा परिशद है उसमें भारत को S23 सदस्य के रूप में चुना गया है आपको पता होगा कि जो United Nations की Security Council रहती है उसमें फाइव पर्मानेंट मेंबर्स होते हैं और 10 जो हैं वो नौन पर्मानेंट मेंबर्स रहते हैं और भारत आठीं बार ऐसा इंद पाकिस्तानी आर्मी पाकिस्तानी आर्मी में हाली में पहली महिला लेटिनेंट जनरल बनी है उनका नाम क्या है तो उनका नाम है निगर जोहर तो निगर जोहर पहली ऐसी महिला है जो पाकिस्तानी आर्मी में लेटिनेंट जनरल बनी है पाकिस्तान के बात करें तो व और पाकिस्तान की यदि हम करंसी की बात करें तो वो है पाकिस्तानी रूपी ICC Chairman has resigned what's the name of the person ICC आप जानते ही है International Cricket Council तो International Cricket Council के Chairman ने हाल ही में resign दिया उनका क्या नाम है तो उनका नाम है शेशांग मनोहर और शेशांग मनोहर वो विक्ति हैं जो पहले BCCI के भी President रह चुके हैं और ICC की अगर हम बात करें तो इसके स्थापना 1909 में हुई इसका Head Office दोबाई में है और इनके resign देने के बाद मिन्स शेशांग मनोहर के resign देने के बाद जो भी कार्यकारी अध्यक्ष बनाए गए है वो है इम्रान ख्वाजा येस वेन वाज अरस नेशनल डॉक्टर्स डे सेलिब्रेटिट नेशनल डॉक्टर्स डे हली में मनाये गया यह कब मनाये गया ३र smj चिकितसक दिवस यह first July को मनाया गया और यह first July को यह क्यों मनाया जाता है क्योंकि भारत के एक बहान चिकितसक रहे हैं डॉक्टर वीसी रॉय उनका जनम हुआ था first July 1882 को तो उनके जनम दिवस पे डॉक्टर्स डे मनाया जाता है और सबसे बड़ा जो अवार्ड है चिकित्सिक श्रेणी में तो वो भी इनी के नाम पर है BCR अवार्ड कहते हैं उसे अगे हम देखते हैं वेन वाज पॉस्टल वर्कर्स डे सेलिब्रेटेड पॉस्टल वर्कर्स डे को कब मनाया गया पॉस्ट ओफिस में जो भी लोग काम करते हैं उनकी सरहना के लिए ये दिन मनाया जाता है तो ये 1st July को मनाया जाता है Who has become the new CEO of Central Board of Film Certification? Central Board of Film Certification के नए CEO कौन बने हैं? तो हाली में एक नए ये नियुकती हुई है तो इसका आंसर है रविंद्र भाकर हाली में ये घोशना हुई कि पेड लगाओ परियावरण बचाओ तो ये जो कंपेड की घोशना हुई एक इस स्टेट या ये युटी के द्वारा हुई तो इसका आंसर है देली देली के चीफ मिनिस्टर है श्री अर्विंद केजरिवाल और यहां के लेप्टेंट गवर्नर है श्री अनिल बाईजल फू स्टार्टिड ए बिहेवियर चेंज कंपेड बिहेवियर चेंज कंपेड की शुरुआत किस ने की अभी आपको पता होगा कि न्यूज में काफी रहा कि जैसे लोगडाउन को अनलोग किया गया है तो उसमें किस तरह से नागरिक अपना जीवन वैतीत करें और वो कोरो लाइन्स दी गई है इस कंपेड में कि किस तरह का हम अपना बिहेवर में चेंज लाए इस अनलोग के दौरान कि हम कोरोना से बचे रहें और निती आयोग निती का जो फुल फॉर्म रहता है वह यह नेशनल इंस्टिटूशन फॉर ट्रांस्वर्मिंग इंडिया इसके हुआ है अमिताब कांट का ऐस इन विच सिटी ओफ पाकिस्तान दफ़स्ट लेंडूट के द्वारा की फिरस्ट हिंदू टेंपल बनाया जाएगा कौन से शहर में वो बनाया जाएगा तो यह इस्लामाबाद में बनाया जाएगा और यह क्रिश्ना टेंपल रहेगा मिंस ल से ज्यादा लोगों की जान चली गई तो इस का अंसर है बिहार, उतर प्रदेश, जारखंड वे पश्वी मंगाल बिहार में सबसे ज्यादा लोगों की जान गई और उतर प्रदेश जारखंड वे पश्वी मंगाल में भी कई लोगों की जान गई Yes, which number of India is there in money deposited in Swiss तो इंडिया का उसमें कौन सा नंबर आता है तो इसका अंसर is 77 मिंस पूरे वर्ड के जितने भी देशों का पैसा जमा है तो भारत का जो नंबर हो 77 है कि हूं हाज बिन अपॉइंटिड आज दे चेर्मेन आफ आई ओसी हाली में नई नियुक्ति हुई है इंडियन ओयल कॉर्पोरेशन में जो चेर्मेन बने हैं वो कौन बने हैं तो इसका आंसर है श्रीकांत माधव वैद्य श्रीकांत माधव वैद्य आप याद रखेंगे यह वो क्लब है जिसमें उन लोगों को लिया गया है जो की कोरोना से पीडित हुए और बाद में रिकावर हो गए तो इसकी स्थापना वेस्ट बेंगॉल गॉर्मेंट के द्वारा की गई है और वेस्ट बेंगॉल की चीफ मिनिस्टर है ममता बेनर जी वहां के जो फ्रोजेक्ट फॉर इंडिया ओडिस आ lip जरी iy describe, इसका नाम क्या है तो इसका नाम भारत स्टेंटर रिश्टिंग मझार्प ढर्रींग और ने आरे जुकेशल किस स्टेट के द्वारा शुरुवात की गई है तो इसका आंस्वर रहेगा मध्या प्रदेश मध्या प्रदेश ने किल करोना कंपेंगे शुरुवात की है हाली में एक हैस्टयग मीटू बुक को लॉझन स्थ is who Aí और साफी पॉपुलर रहा था और उसके ओपर एक लिखी गई है उसके ऊथर कौन है तो उसकी उठर है करन पूरी निए ऑस्टयग मीट तो तो इसका अंसर है संजीता चानू यह वेटलिफ्टर है मनिपूर से हैं आप यह हरान होंगे कि 2018 का अवार्ड अब क्यों दिया जाएगा एक्शली पहले इन पर डॉपिंग के रोप लगे थे वह अब खत्म हो गए हैं तो इसलिए इसका अंसर है त्रिप्रा गॉर्मेंट ने अनौंस किया है कि जो प्रेगनेंट विमेन हैं उनके लिए एक स्पेशल नूट्रिशन किट उपलब्द कराई जाए जो उसके हेल्प के लिए और इंफेंट के हेल्प के लिए अच्छा हो झाल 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 झाल